आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे, तो आज हम लोग इन्हीं शख्स के बारे में जानने वाले हैं, इनकी कहानी देखने वाले हैं। इनका नाम है हेमंत बिस्वा शर्मा। ये वर्तमान में असम के ChiefMinister यानी कि मुख्यमंत्री हैं। कुछ और पिक्चर देख लीजिए। ये आप देखेंगे ये हेमंत बिस्वा शर्मा का ये परिवार है, इनका फैमिली है इनकी। एक बार आप लोग असम चलिए पहले देखिए, ये हमारा प्यारा भारत है, ये आपको असम देखने को मिलेगा। दिसपुर इसकी राजधानी, इसकी सीमा पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश से लगती है। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा भूटान और बांग्लादेश से लगती है। ये इसे अगर हम लोग बात करें तो आप देखेंगे 26 जनवरी 1950 में राज्य बनाया गया था। यहाँ विधानसभा में आपको 126 सीटें देखने को मिलेंगी, राज्यसभा में 7 सीटें हैं, लोकसभा में 14 सीटें देखने को मिलेंगी। 78,438 वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है असम। हेमंत बिस्वा शर्मा का पूरा नाम क्या है? हेमंत बिस्वा शर्मा इनका पूरा नाम है। इनका, इनकी, इनका जन्म होता है 1 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर में। इनका जन्म हुआ था गांधी बस्ती उलूबाड़ी गुवाहाटी असम में हुआ था। इनके पिता का नाम कैलाश नाथ शर्मा और मां का नाम मृणालिनी देवी। इनकी पत्नी का नाम रिंकी भुइया शर्मा, व्यवसायी हैं और सामाजिक कार्यकर्ता हैं। इनके बच्चों में देखें तो बेटा का नाम नंदिल बिस्वा शर्मा और बेटी का नाम है सुकन्या शर्मा। इनकी शिक्षा की बात करें तो कामरूप अकादमी स्कूल गुवाहाटी से इन्होंने शुरुआती शिक्षा ली हुई है। आगे की शिक्षा इन्होंने कॉटन कॉलेज गुवाहाटी और government law college Guwahati, Guwahati विश्वविद्यालय असम से इन्होंने शिक्षा ली हुई है। और शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो राजनीति विज्ञान में स्नातक की डिग्री ली है। राजनीति विज्ञान में आप देखते हैं इन्होंने परास्नातक किया हुआ है, एलएलबी किया हुआ है, चिकित्सक भी हैं। तो आप देखिए पढ़े लिखे हैं आपके ChiefMinister. इनके राजनीतिक दल की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से जुड़े रहे हैं सन 2000 से 2014 तक। और देखिए कांग्रेस की बात करें तो एक पुराना राजनीतिक दल है। 28 दिसंबर 1885 में इसकी स्थापना हुई थी देश की आज़ादी के लिए एक संगठन के रूप में। इसके संस्थापक थे ए ओ ह्यूम और इसके पहले अध्यक्ष थे डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। BharatiyaJanataParty में 2015 में शामिल हो गए थे। भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 1980 में हुई थी। अटल बिहारी वाजपेयी उसके पहले अध्यक्ष थे। इनकी अगर हम लोग राजनीतिक यात्रा की बात करें तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में शामिल होते हैं सन 2000 में और पहली बार जलुकबारी निर्वाचन क्षेत्र के लिए असम की विधानसभा के लिए चुने जाते हैं 2001 में। और अगर आपको विधायक, विधायक बनना है ना, विधानसभा का चुनाव लड़ना है, तो आपकी उम्र कम से कम 25 साल होनी चाहिए। अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं रखी गई है। और विधायकों का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 18 साल हो चुकी है तो आपका वोटर सूची में नाम जुड़ चुका होगा, आप लोग वोट डालने जाते होंगे।
जलुकबाड़ी के चुनावी जिले के लिए असम विधानसभा के लिए पुनः निर्वाचित सदस्य होते हैं 2006 में। स्वास्थ्य मंत्री बनते हैं 2006 में, हेल्थ मिनिस्टर। तीसरी बार 2011 के जलुकबारी निर्वाचन क्षेत्र के लिए असम विधानसभा के लिए चुने जाते हैं और शिक्षा मंत्री बनते हैं 2011 में। असम समझौते 2002 से 2014 की कृषि योजना विकास और वित्त, स्वास्थ्य, शिक्षा और कार्यान्वयन राज्य मंत्री के रूप में भी काम करते हैं। उन्होंने अपने सभी पदों से इस्तीफा दे दिया और कांग्रेस छोड़ दी 2014 की बात है। और असम की विधानसभा से विधायक के रूप में इस्तीफा दिया इन्होंने 2015 में और BharatiyaJanataParty में शामिल हो गए 2015 में। और ये चौथी बार 2016 में जलुकबारी निर्वाचन क्षेत्र के लिए असम विधानसभा के सदस्य के रूप में चुने जाते हैं, विधायक बनते हैं और कैबिनेट मंत्री बने। वित्त, स्वास्थ्य और परिवार कल्याण, शिक्षा योजना विकास, पर्यटन, पेंशन और सार्वजनिक शिकायतों जैसे विभागों को सौंप दिया गया 2016 में। फिर आप देखेंगे कि 2021 में जो असम में विधानसभा चुनाव हुए उसमें BharatiyaJanataParty को बहुमत मिलता है और असम के पंद्रहवें के पंद्रह मुख्यमंत्री बनते हैं हेमंत बिस्वा शर्मा। आगे इनका राजनीतिक सफर किस तरह से रहेगा वो आने वाला वक्त ही बताएगा। तो उसके लिए रहता है कि आप लोग देश दुनिया से जुड़े रहा करिएगा, न्यूज़पेपर पढ़ते रहा करिएगा। और आजकल तो आपके पास स्मार्टफोन हो चुका है, डिजिटल इंडिया की बात हो रही है तो आप सबके बारे में जानते रहते हैं। देखिए और बताऊं, जो विधानसभा के चुनाव होते हैं ये कौन करवाता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखें 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे हमारे। अब आप देखिए, आप लोग इस तरह के किसी पद पर होते हैं तो स्वाभाविक सी बात रहती है कि आपसे विवाद भी जुड़ जाते हैं, आपको पसंद करने वाले भी होते हैं, नापसंद करने वाले भी होते हैं। तो 2017 में हेमंत अपनी टिप्पणियां टिप्पणियों के लिए विवादों में आ गए थे। लोग अतीत में किए गए पापों के कारण कैंसर दुर्घटनाओं से पीड़ित हैं, इसे ईश्वरीय न्याय कहते हुए बिस्वा ने कहा कि यह गीता बाइबल में भी किसी कार्यों के परिणाम के बारे में उल्लेख किया गया है। दुखी होने का मतलब नहीं है, इस जीवन के कर्मों का फल सभी को इस जीवन में भोगना होगा। होने वाले देवी न्याय से कोई नहीं बच सकता है। ये अपने बयानों के कारण आप देखते हैं कि काफ़ी चर्चा में रहते। हालांकि बाद में उन्होंने अपनी बातों के लिए माफ़ी भी मांग ली थी। 2020 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने गुवाहाटी के भंगागढ़ पुलिस स्टेशन में बिस्वा के खिलाफ शिकायत दर्ज की थी कि ए आई यू डी एफ समर्थकों ने बदरुद्दीन अजमल को बधाई देने के लिए सिलचर हवाई अड्डे पर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए थे। 2021 में भारत के चुनाव आयोग ने कांग्रेस पार्टी द्वारा उनके खिलाफ दायर की गई शिकायत के बाद 24 घंटे के लिए सार्वजनिक समारोहों, जुलूस, रैलियों, रोड शो, मीडिया से बातचीत पर प्रतिबंध लगा दिया था। पार्टी के सदस्यों ने आरोप लगाया कि हेमंत के बोडोलैंड पॉपुलर फ्रंट के अध्यक्ष हो हाग्रामा मोहिलरी को धमकी दी थी इन्होंने, तो ये भी आरोप लगते रहे हैं।
तो ये शॉर्ट biography आप लोग कह सकते हैं किसकी है, हेमंत बिस्वा सरमा की है। ये मुख्यमंत्रियों की श्रृंखला चल रही है आपकी, इसमें हम लोग सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में जान लेंगे। और भी आपकी जानने की दिलचस्पी हुआ करे किसी के बारे में तो आप लोग उसके बारे में बता सकते हैं।